प्रदेश सरकार में मुक्य संस्देश चीव संज्यावस्ति ने जो ब्यान दिया है उस पर यह है कहावत जिर्टाथ होती है शाज तो बोले सो बोले छलनी भी बोले जिसमें सो सुच्छीत मैं आदनिया संज्यावस्ति जी से पूछना चाहता हूं कि आखिर क्या वजा रही कि चालीस बिधायकों वाली सरकार सोला महिने में उनके छे बिधायकों ने स्टीफा क्यों दिया क्यों उन्हें कॉंगर्स के रज्यासवा के सांसित के खिलाब मद्दान दिया शोला महिने में पच्ची सो क्रोड पे का कर्ज लेने वारी सुकविंदर सिंग सुक खुजी की सरकार ने परदेश में चारोतर विकास के काम बंद पड़े हैं कॉंगर्स अंतर कह से जूज रही है परदेश के लोग परशान है हताश है निराश है क्योंकि काम नहीं हो रहे हैं कॉंग्रस में इसे ज़्यादे फूट का क्या उधारन दिया जा सकता है कि इनकी परदेश की अधिक्षा और सांसद आदनिया प्रतिवा सिंग जी ने प्रेस में केई वार कहा मैं चनो नहीं लड़ूंगी क्योंकि मेरे लोक सवाक्षेतर में वर्त्मार मुख्या मंतरी ने कोई काम नहीं किया हमारे कहने से कौई काम नहीं होता हम पूल तक नहीं बदल सकते विधायक MP लेड़ से थोड़ी चनो लड़ा सकता है इसका अर्थ क्या निकाल आ जाये सारे विधायक परशान है, पूरा परदेश परशान है, चार उतर भरष्टाचार का महोल है, खनन माफिया सक्रिया है, आज पूरा उधोगी कराने परशान है, एक संस्देश चिफ, मुक्य संस्देश चिफ से पूरा उधोगी कराना परशान है, नई इंडस्ट्री नहीं आ रही है, खनन माफिया सक्रिया है, बरष्टाचार का बोल बाला है, इसलिए किसी पर आरोप लगाने से पहले उनको अपने अंदर जहां कर देखना चाहिए, आखिर क्या करण है, कोंगर्स ने आज तक लोग सबा के दो संस्दों के टिक्ट क्यों डिसाइड नहीं करें, तन विदायकों के लिए उपचलों के अवत तक टिक्ट क्यों नहीं दिए, ये सोचनीए विश्चा है, कोंगर्स के लिए, कोंगर्स काॉप इन दर अंतरम२ भी वाने चाहेंगे बस ठीक